मद्ध प्रदेश के जवलपुर जिले के कुन्नम विकासखंट के अंतरगत आठ किलोमीटर दूरी पर एक सरवाली गाउं है यहाँ पर एक आंगनवाडी केंद्र है और आंगनवाडी को आरोग केंद्र भी बनाया गया है इस आरोग केंद्र में गर्वती महिलाएं टीका करण के दिन टीका लगवाने के लिए आती हैं बारिस के समय छटका पानी आंगन कफर्ष ठीक न होने के कारण बारिस में पानी रूम के अंदर भर जाता है तो यह पानी कैसे आया यह रूम के अंदर आतारी को सायथ पानी के लगवाने के लिए तो बहुत पानी बारिस में इतना बारिस होने के बादे असे भर गया था और ना ही मतलब धिलांटाइट की भी फर्ष नहीं है कि जा सके वो पानी और ऐसे ही भरा हुए तो इसलिए वे शाब करें और इस आंगनवाडी कैंदर में सोचाले जो बना है वो विगत छे महने से चोक पड़ा हुआ है आगनवाडी कैंदर के बच्चे सोचाले न होने से परिशान रहते हैं सहाई का बाई सोच के लिए बच्चों को बाहर ले जाती है ये समस्या छे मा होने जा रहे हैं आज तक इस समस्या का समधान नहीं हो रहा है आप लोग कभी सबी महिलाएं मिल करके और पंचायत में बात किये कि ये जैसे सोचाले चोक हुआ अच्छे महने हो गए और यह बर्षाथ का पानी अंदर आता है और और महिलाएं बोल रही हैं उन महिलाएं भी बताई हैं, लेकिन अभी तक उसके बारे में कुछ सुधार नहीं को है ना उसके सफाई लिए हैं। आप लोग क्या चाहती हैं, यहां क्या होना चाहिए? मैं चाहती हूँ कि जनपत पंचात सीयों के द्वारा आंगनवाडी केंद्री की अतिसी ग्रजाच की जाए और इस समस्या को समाधान के लिए सरपंच को आदिस सित करें। ताकि यहां पर जो गर्वती महिलाएं और छोटे बच्चे पढ़ने वाले हैं, उनको परिशानियों का शामना ना करना पड़े। मैं वीडियो देखने वाले दर्शकों से अपील करती हूँ, क्रप्या इस पते पर कॉल कर हमारी मदद करें। पता है जनपत पंचाथ सियो कुंडम सिरिमती वासंती दूबे, उनका मोबाइल नमबर 9425-877-104, मैं सरोज परस्ते ग्राम सरौली, विकाश खंड कुंडम, जिला जवलपूर मदप्रदेश से इंडिया अनहर्ट के लिए। झाल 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 झाले विकाश के लिए।